बिहार में भारी बारिश के बाद हुए जल जमाओ को लेकर मुख्यमंत्री नितिश कुमार निशाने पर हैं नितिश कुमार पर हमला बोलने वालों में सरकार की सहयोगी बिजेपी के नेता और केंद्रे मंत्री गिरीराज सिंग भी स्रामिल है उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी को अच्छी तरह मालूम है कि गिरीराज सिंग ने जल जमाओ के बाहने नितिश कुमार को पानी पानी करने का जो अभियान शुरू किया है उसके निशाने पर वह भी है रविवार को नितिश कुमार के जेडियू के राष्ट्रिया ध्यक फिर से चुने जाने पर सुशील मोदी ने नकिवल ट्वीट कर उन्हें बधाई दी बलके खुलकर तारिफ पी की सुशील मोदी ने नितिश के लिए जो शब्द कहें वो निश्चित तोर पर गिरी राज सिंग को उनका जबाब माना जा रहा है सुशील मोदी ने अपने ट्वीट में कहा कि एंडिया के सहयोगी दल जेडियू का राष्ट्रिय धक चुने जाने पर मुख्यमंत्रे नितिश कुमार को हारदिक सुपकाम नाए इसके बाद मोदी ने नितिश की तारिफों के पुल बांधते हुए कहा कि उन्होंने बिहार में न्याय के साथ विकास की राजनीत को नई उचाई दी और आपदा की चुनोतियों को भी जंता की सेवा के उसर में बदलने का हुनर सावित किया बता दे गरिराज सिंग पिछले कई दिनों से आपता को लेकर नितिश कुमार पर हमला बोल रहे हैं इससे पहले NDA के एक और घटक दल LGP के मुख्यार रामविलास पासवान ने नितिश कुमार को अध्यक्त चुने जाने पर बधाई देते हुए उनके कामों की तारिख की थी रामविलास पासवान ने ट्विट किया थी बिहार के मुख्य मंत्रे नितिश कुमार जी को निर्विरोध जन्तादल युनाइटेट का राष्ट्रिया ध्यक्त पुने जाने पर हार्दिक बधाई और शुपकामना आए आपके कुशल ने ट्रितु में न सर्फ जेडियों ने नई उचाईया पाई हैं बलकि राज्य के मुख्या के तोर पर आपने शुशासन की नई परिभासा लिखी है